दोस्तो आखे बंद करने पर जो हमें कलर दिखाई देता है वो ब्लैक नहीं होता है बलकि एक बहुत ही यूनिक कलर होता है जिसका नाम है आईजेन ग्राउन दोस्तो साइकलोजी के अनुसार सचे दिल से लड़के लड़किया किसी भी काम को मना नहीं कर पाते हैं यदि वो मना कर देते हैं तो अंदरी अंदर उससे बुरा महसूस होता है दोस्तो साइकलोजी के अनुसार अगर सपने में ऐसा दिखे कि कोई आपको दोडा रहा है तो इसका मतलब होता है कि जल्दी आप किसी अपने से या फिर अपने करीबी से दूर होने वाले हो दोस्तो जो टाइटैनिक सिप थी जो दूब गई थी उस पर यातरियों और स्टाप के खाने के लिए 49,000 किलो मीट था 40,000 अंडे थे और 40 टन आलू था जिसमें से 590 किलो ग्याद था उसमें से 36,000 सेव मौजूद थे जहाज पर हर रोज 63,000 लीटर पानी की खपत होती दोस्तो आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दुनिया का सबसे तुरलब बलड और एच नुल बलड है जो की करोडों लोगों में से किसी एक व्यक्ति में पाई जाती है और एक अनुमान के मुताबिक पूरी दुनिया में इस बलड के किवल 50 लोग ही मौजूद है जिसके कारण इसे golden blood भी कहा जाता है साइकलोजी के study के अनुसार लड़कियों को छोटे बच्चों की तरह रहना और उसी तरह बरताओ करना लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है दोस्तो साइकलोजी कहती है कि अगर किसी महिला के साथ कोई पूरूस अगर बात चीत करता है तो उसकी मानसिक इस्तिती में सुधार आता है दोस्तो अगर आप कोई बाहर खड़े हो और आपके बाल अपने आप खड़े हो रहे हो तो वहाँ से तुरंद भाग कर किसी सुरची तस्थान पर चले जाईए क्योंकि इसका मतलब होता है कि वहाँ पर बिजली गिरने वाली है दोस्तो साइकलोजी के अनुसार अगर कोई लड़की आपको दूर से देखे लेकिन पांस पहुचते ही किसी और जगा देखने का बाहाना करने लगे तो समझ जाईए कि वह आपको पसंद करती है दोस्तो आक्टोपस के बारे में तो आप जानते ही होंगे लेकिन क्या आपको पता है कि आक्टोपस एक बार में लगभग 56,000 अंडे देता है जब बच्चे पैदा होते हैं तो वे बच्चे चावल के दाने के पराबर होते हैं दोस्तो क्या आपको पता है कि डाइनासोर जब प्रिथिवी पर थे तो उस समय एक दिन में 23 घंटे हुआ करते थे और एक साल में लगभग 342 दिनों का होता था दोस्तो क्या आपको पता है कि सिर्फ एक घंटे तक ही हेड़फोन का इस्तमाल किया जाए तो हमारे कानों में जो बैक्टेरिया की संख्या है वो 700 गुना बढ़ जाती है दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि औरोड ग्रह पर 42 साल तक रात और 42 साल तक दिन होता है तो आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मिटी वीडियो आप लोग के लिए हमेशा लेके आता रहता हूँ